जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 12 और 13 मार्च 2023 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे और इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले 12 मार्च 2023 के बारे में। तो चैत्र माह का कृष्ण पक्ष का रविवार का दिन होगा। पंचमी तिथि रात दस बजकर चार मिनट तक रहेगी। इसके बाद षष्ठी तिथि शुरू हो जाएगी। वैघात योग शाम छह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा, फिर हर्षण योग शुरू हो जाएगा। स्वाति नक्षत्र सुबह आठ बजे तक होगा, इसके बाद विशाखा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान होंगे। चंद्रदेव सुबह दो बजकर उन्नीस मिनट तक तुला राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद वृश्चिक राशि में गोचर कर जाएंगे, यानी आपके द्वादश भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे और यहां से आपके छठे भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहुकाल का समय शाम चार बजकर अट्ठावन मिनट से शाम छह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा और बारह मार्च को गज केसरी योग का निर्माण भी होगा। तो गज केसरी योग के फलस्वरूप आप कुशल होंगे, राजाओं जैसे सुख भोगने वाले होंगे, उच्च पद पर आसीन होंगे, वाद विवाद भाषण कला में निपुण होंगे और आप अपनी बौद्धिक शक्ति के अनुसार धन दौलत मान सम्मान प्राप्त करेंगे। इस योग में आपकी सभी महत्वाकांक्षाएं पूरी होंगी। आपकी सोच दूरदर्शी होगी और अपनी सूझबूझ से, साहस से कार्य क्षेत्र में अच्छे फल की प्राप्ति होगी। व्यवसाय और व्यापार में ऊंचे मुकाम हासिल होंगे। धन संबंधी सभी परेशानियां दूर होंगी और शुभ फल की प्राप्ति होगी। संतान का सुख भी इस योग में प्राप्त होता है। मकान वाहन का सुख भी इस दौरान आपको प्राप्त होगा और समाज में ओहदा बढ़ेगा, मान सम्मान प्राप्त होगा। और इस दिन यानी 12 मार्च को सुबह आठ बजकर तेरह मिनट पर शुक्रदेव मेष राशि में गोचर कर जाएंगे, यानी आपके पंचम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे और आपके पंचम भाव में स्थित होकर आपके लाभ भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो शुक्र का यह गोचर आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा।
शुक्र आपके छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और शुक्र का आपके पंचम भाव में होना आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। छात्रों को यह समय बेहद अनुकूल साबित होगा। जो छात्र किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में लगे हैं या अन्य कोई तैयारी कर रहे हैं, वो इस दौरान अच्छा प्रदर्शन करने में सफल होंगे। शादीशुदा लोगों के घर में किसी नए नए मेहमान का आगमन होगा, कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा और घर में खुशी का माहौल होगा। प्रेम संबंध मजबूत होंगे और शुक्रदेव यहां से आपके ग्यारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे तो अलग अलग रास्तों से पैसा कमाने में आप सफल होंगे, यानी एक से अधिक माध्यमों से आपको धन की प्राप्ति होगी। जो लोग जॉब करते हैं उनके प्रमोशन के योग बनेंगे, रुका हुआ धन वापस मिलने की संभावना होगी, समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। कुल मिलाकर शुक्र का यह गोचर आपके जीवन में चार चांद लगाएगा और मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। धन धान्य की कोई कमी नहीं होगी। और जब शुक्रदेव मेष राशि में एंट्री करेंगे तो वहां पहले से ही विराजमान राहु के साथ युति होगी, तो ऐसे में राहु और शुक्र का संयोग होगा। राहु को ज्योतिष शास्त्र में असुर और क्रूर ग्रह माना जाता है, तो ऐसे में राहु और शुक्र की युति का विशेष योग बनेगा जो धनु राशि के लोगों को अच्छा लाभ दिलाने वाला होगा। आपके करियर में काफी हेल्पफुल हेल्पफुल होगा और खास तौर से विद्यार्थी वर्ग के लोगों को यह समय शानदार साबित होगा। शादीशुदा लोगों के लिए भी कोई खुशखबरी मिलेगी। अगर कोई पुराना विवाद चल रहा है तो इस गोचर के दौरान उसका समाधान भी होगा। आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी और इस दौरान आप अच्छी बचत करने में भी सफल होंगे। आपके पारिवारिक संबंध अच्छे होंगे, आपसी रिश्ते मजबूत होंगे। बात करें 13 मार्च 2023 की, तो चैत्र माह का कृष्ण पक्ष का सोमवार का दिन होगा। षष्ठी तिथि रात नौ बजकर तीस मिनट तक रहेगी, फिर सप्तमी तिथि शुरू हो जाएगी। हर्षण योग शाम पांच बजकर आठ मिनट तक होगा, इसके बाद वज्र योग शुरू हो जाएगा। विशाखा नक्षत्र सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट तक होगा, फिर अनुराधा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव वृश्चिक राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय सुबह आठ बजकर तीन मिनट से सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट तक होगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक होगा और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग होगा और रवि योग का निर्माण भी होगा। तो ऐसे में आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे।
इस योग में किए गए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होते हैं और अच्छा परिणाम देने वाले होते हैं। और तेरह मार्च को पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर मंगलदेव मिथुन राशि में गोचर कर जाएँगे, यानी आपके सप्तम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे। मंगलदेव आपके पांचवें और बारहवें भाव पर शासन करते हैं और आपके सप्तम भाव में विराजमान होकर आपके लग्न भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो यह समय प्रेमी जोड़ों के लिए काफी शानदार साबित होगा और शादीशुदा लोगों के लिए भी समय काफी अनुकूल होगा। इस दौरान आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, अन्यथा इसका असर आपके रिश्तों पर पड़ेगा। आप दोनों के बीच वाद विवाद हो सकता है, तो ऐसे में अपने गुस्से पर और वाणी पर संयम रखना होगा। साथ ही जीवन साथी की सेहत का भी विशेष ध्यान रखना होगा। मंगल महाराज सातवें भाव से आपकी कुंडली के लग्न दूसरे और दसवें भाव पर दृष्टि डालेंगे, तो मंगल की दृष्टि के प्रभाव से आप अपनी नौकरी को लेकर थोड़ा असुरक्षित महसूस कर सकते हैं। मानसिक तनाव इस दौरान आपको हो सकता है, लेकिन इस दौरान आपको कोई समस्या नहीं आएगी। लग्न भाव पर मंगलदेव की दृष्टि के कारण आप थोड़ा आक्रामक हो सकते हैं, आपका स्वभाव उग्र हो सकता है, अचानक गुस्सा बढ़ सकता है। और आठवीं दृष्टि आपकी कुंडली के दूसरे भाव पर पड़ने से आपको स्वास्थ्य संबंधित परेशानी हो सकती है, तो ऐसे में थोड़ा सा सावधानी रखें। इस दौरान करियर या व्यापार व्यवसाय को लेकर आप थोड़ा सा एक्टिव रहेंगे और अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करने में भी सक्षम होंगे, जिससे आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। इस दौरान नेतृत्व करने की क्षमता आपके अंदर होगी, आपका व्यक्तित्व काफी प्रभावशाली होगा। कुछ नई योजनाएं आपके मन में आएंगी, तो ऐसे में कुछ नई योजनाओं को लेकर, नए कार्यों को लेकर आप एक्टिव रहेंगे और उनमें आप सफल भी होंगे। रुपए पैसों को लेकर थोड़ा दबाव हो सकता है, लेकिन आप अपने गंभीर प्रयासों से इससे पार पा लेंगे। जो लोग जॉब में हैं उनके लिए समय काफी शुभ साबित होगा। परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा, जिससे घर में खुशी का माहौल होगा। कुल मिलाकर मंगल और शुक्र का गोचर आपके जीवन में रंग भरने का कार्य करेगा। समय काफी सकारात्मक साबित होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।